हेलो मेरे बच्चों, कैसे हो? आशा करती हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक और स्वस्थ होंगे। आज आपका हिंदी का sulekh लिखने का दिन है, तो आइए लिखना शुरू करते हैं। तो बेटा सबसे पहले हमने बनानी है लिखाई। तो हम लिखाई बनाएंगे बेटा, कौन से शब्द लेंगे हम आज? रमज़ान। क्या लेंगे बेटे? रमज़ान। तो आइए लिखना शुरू करें। तो हम बेटा हर शब्द बोलकर लिखेंगे ताकि हमें मात्रा की पहचान हो, कौन सी मात्रा किस शब्द के साथ आएगी, और हमको सुंदर से सुंदर लिखना है। तो आइए लिखना शुरू करते हैं। तो बेटा आइए लिखिए रमज़ान। र के लिए बेटा सीधी लाइन लेंगे बेटा, आधे से ज़्यादा कर्व करके इसको छोड़ देंगे। म सीधी लाइन, आधे ज़्यादा चोंच वाला म बनाएंगे। रम जान, ज लाइन बीच में नीचे आएंगे, धीरे धीरे इसके ऊपर जाएंगे और ज के बीच में बिंदी। रमज़ान, चोंच वाला न, शाबाश। हाँ जी, तो हमने लिखा बेटा रमज़ान। आप बेटा बोल बोल के लिखिए, सुंदर लिखिए। फिर से हम लिख रहे हैं दोबारा से रमज़ान। र, हाँ जी, म, जान, ठीक है बेटा, हाँ जी। तो बेटा आपने ये दो लाइनें छोड़नी है, दो लाइनें छोड़ के आपको ऐसे ही यहाँ पे सुंदर सी लिखना है रमज़ान। आगे बेटा एक लाइन छोड़ के हमने बनाने हैं वाक्य। बेटा वाक्य हम बनाते हैं अपने पैरों पर खड़ा होना, अपने पैरों पर खड़ा होना। तो आइए लिखना शुरू करते हैं। अ, अ, हाँ जी, प, सीधी लाइन आधे ज़्यादा कर्व करके छोड़ देंगे, सीधी लाइन। ने, ने, हाँ जी, न के साथ किसकी आवाज़ आ रही है बेटा? एक ही, शाबाश। तुमने न के साथ एक ही मात्रा लगाई। अपने पैरों, जब हमारा शब्द पूरा हो जाता है, अगला शब्द बनाने से पहले हमें उसके लिए जगह छोड़नी होती है। अपने पै, हाँ जी, ए की दो मात्राएं। अपने पैरों, अपने पैरों, अपने पैरों पर, सीधी लाइन आधे ज़्यादा छोड़ देंगे। पर खड़ा, गोलाई करेंगे, दोबारा से गोलाई छोड़ेंगे, सीधी लाइन। खड़ा होना, अपने पैरों पर खड़ा होना। बेटा हाँ जी, इसका मतलब बताइए क्या होता है? अपने पैरों पर खड़ा होना। ये बेटा हमारी मुहावरा है ये। हाँ जी, अपने पैरों पर खड़ा होना, इसका मतलब होता है स्वावलंबी होना। क्या होता है? स्वावलंबी होना। खुद का कार्य करने के लिए किसी पर निर्भर ना होना। स्वावलंबी होना मीन्स क्या है? अपना कार्य करने के लिए किसी पर आश्रित ना होना, ठीक है, निर्भर ना होना। तो बेटा आगे हम एक लाइन छोड़ के ऐसा ही यहाँ पे वाक्य बनाएंगे। उसके बाद एक लाइन छोड़ के हमने लिखना है यहाँ पे कठिन शब्द, ठीक है। तो हमने कठिन शब्द लिखेंगे बेटा हम बोल बोल के, ठीक है। हाँ जी, लिखते हैं त्योहार। क्या लिखते हैं? त्योहार। आधा त, हाँ जी, लाल लाइन के पास ही आधा त य, तय। तो हमने क्या लिखना था? तयो, यानी ओ की मात्रा की आवाज़ आ रही है, ओ, तयो। हार, तयो हार। सीधी लाइन कर्व करके छोड़ देंगे। तो क्या बेटा हमारे ये कठिन शब्द है। आगे बेटा हम लिखते हैं मुबारक। मुबारक, पहले हमने किसकी आवाज़ आ रही है? माँ की, ठीक है बेटा, बोलो माँ। हमने क्या बोले बोलना है? मुँह, यानी माँ को ऊ की आवाज़ आ रही है, मुँह। बारक, बा, वहीं से शुरू करेंगे गोलाई, वहीं ख़त्म करेंगे बेटा। बा रक क, मुबारक। आगे बेटा हमने एक एक लाइन छोड़ के इसको दो बार लिखना है, ठीक है, कठिन शब्द। आगे बेटा लिखते हैं बेटा ईदगाह। ईदगाह, ई, हाँ जी, ई, ई कौन सा आ रहा है बेटा? किसकी आवाज़ है? बड़ी की, शाबाश। ईद, ईद गाह, गाह, ईदगाह। आगे लिखते बेटा हम चांद। चांद, च बनाएंगे, बीच में शुरू करेंगे, गोलाई ला के छोड़ेंगे। चा, चा, हाँ जी, चांद बिंदु, चा, द, चांद। बेटा बोल के लिखिए, सुंदर लिखिए, साफ लिखिए, एक एक लाइन छोड़ के लिखिए, इसकी दोहराई कीजिए। ईदगाह, चांद, त्योहार, मुबारक, ये हमारा वाक्य है। अपने पैरों पर खड़ा होना मतलब स्वावलंबी होना, ये हमारे हमने लिखाई लिखी है रमज़ान। ठीक है, आप सुंदर लिखिए। धन्यवाद, आपका दिन शुभ।